वही गलती हर बार दोहराती पूरी काइनात है वही गलती दोहराती आखिर पूरी काइनात है विभत नहीं नाम मेरा विभात है इक से बात शोरू करता हूँ इसमाने से जमाने से चिपाकर कुछ काच की कुछ कांच की रंगीन गोटियां रखी है यह वो बाप कहता है जिसके घर पे बेटियां रखी है और पता भी है शेर मुलाइजाओ के पता भी है चांद अमावस को कहां जाता है पता भी है चांद अमावस को कहां जाता है कहीं जाकर देखो वहां जहां बेटी की बनाई रोटियां रखी है अब एक गजल सुनाओं यह लॉंग डिस्टिंस रिलेशनशिप आजकल बहुत कॉमन है हुआ यूँ की दो दोस्त बात कर रहे थे एक की अभी अभी लॉंग डिस्टिंस रिलेशनशिप पर बात शुरूई थी लड़की से तो वो बता रहा था कि वो कैसी दिखती है शेर सुनें के शायर के शब्दों से दिखती है वो बारिश की भूनों से दिखती है वो है अर्ज मेरा की मैं हूं मरीज है अर्ज मेरा की मैं हूं मरीज और दिल्ली के जाड़ों से दिखती है वो तब दोस्तों को आप जानते ही है वो कि दिखती है कि दोखा है सब दिखती है कि दोखा है सब कहीं झाल प्रिया वाला चक करत नहीं है कि दिखती भी है कि धोखा है सब तो वो कहता है लग पागल लोग पस ऐसे मिराजों से दिखती है वो मिराज फिजिक्स का स्टुडेंट हूँ मिराज आप जानते हैं तो दिखती भी है कि धोखा है सब बस ऐसी मिराजों से दिखती है वो और नशे में हुमाएं ये तारीफे तारीफ हैं उसकी पुरानी शराबों से दिखती है और इस यानि पुरानी कितागों से दिखती है वह एक पर उसने सर्च किया और दिख गई हम पता चल गया क्या दिखती तो क्या ने दिखती तो शेर यह कि देखा तो होगा बस देखा होगा देखा और यानी रातों के खाबों से दिखती hai रातों के खाबों से दिखती है शेरे आखर यह है कि भूलाना जो चाहो भूलाई न जाए बच्पन की यादों से दिखती हो बच्पन की यादों से दिखती हो कुछ नया शायर सुनाओं आपको इससे शुरू करूँगा मतले से के शायरी सबूत नहीं मांगती शेर किरदार नहीं ढूनता मांग नहीं है गजलों को इनायत की यह मालिक है मेरा नौकर वफदार नहीं ढूनता और शेर यह है के कोई अपना घर साबूत ढून ले इसलिए बॉर्डर पे कोई सैनिक घरबार नहीं ढूनता और अब ट्रिगर दब चुका है बस दबने वाला है तो अब वो क्या सोच रहा है कि मार ही देगा न मुझे अगर उसे गोली न मारी इसलिए तो मैं कोई दोस्त उस पार नहीं ढूनता और बेटी की शादी करनी है जादा मत सोचो आजकल कोई लड़का इमानदार नहीं ढूनता रुके था लीस्ट बना कि लाए थी देखने हम प्हां आए अए तारूप कराऊं अपना एक शेर से के उंगलियां मचलती हैं इतिहास लिखने को उंगलियां मचलती हैं इतिहास लिखने को इस मचलन को जो रोके उसे ये जहान कहते हैं और हम नहीं कहते हैं मन की खामोशी सबसे वो जो आखों में देखते हो हमारी उसे दूफान कहते हैं और शेयर ये है कि अपनी दोगस जमीन पर इतराने वालों उपर देखो ये मेरा है इसे आस्मान कहते हैं फोटोग्राफर ने मुझसे ये कहा है घवराईये मत फोटोग्राफर ने मुझसे ये कहा है घवराईये मत फोटो अच्छी आएगी बस मुस्कुराईये मत आपके दान इस खूब सूरज शकल पर बच्सूरज जान पड़ते हैं च्छिपा लेजिए दान दान दिखाईये मत आज कल ग्यान की बातें जो मैं कर रहा हूं आज कल ग्यान की बातें सुनता ही कौन है आप मेरी बात सुनिये मुझे सुनाईये मत आप आप मेरी बात सुनिये मुझे सुनाईये मत आपका शेर पढ़कर तो फिदा हो जाए कोई भी हसीना आप चेहरे को अपना दुश्मन बनाईये मत और एक हुनर का चिराग तो कबसे आपके नाम है बजसूरती की फूप से चिराग बुजाईये मत और अंतिम शेर ये है कि कलम की नोख से नोचनी है यही चिप्पी दिवारों से कलम की नोख से नोचनी है यही चिप्पी दिवारों से विभात यही तो मसला है मसला भुलाईये मत अुर्द्व जबान का इश्ख से मैं सुनाता हैं और उसके आया के खुशि तो उससे जताऊंगा मैं भुषि तो उससे जताऊंगा मैं जो ग़ुन की आरजु जानता हूं खुशी और गम साथ सा चलते हैं, खुशी तो उससे जताऊंगा मैं, जो गमों की आरजु जानता हो, मुझसे हिंदी में वो बात करें, जो उर्दु जानता हो, और ये अंतिम शेर बस खतम हो गया, कि विभाज जैसी शायरी करने की कोशिश घर पर ना करें, विभाज जैसी जा जवाज जैस करें, जानता हो, भासुशी घर थालते हैं, जानता हो, मुझसे है एक।ब करेंगा मैं, जानता हो, मुझसे हैं, कि इस ब σας खतके हैं, कि जए हो, मुझसे जानता हैं…